इस समय हम जिस जगह के बाहर मौजूद हैं, ये जो सिटी का सबसे बड़ा पुलिस केंद्र है, ये पुलिस स्टेशन है यहाँ पर, जो पुलिस हेडक्वार्टर कहा जाता है Kyiv सिटी का, उसके ठीक बाहर हम मौजूद हैं। और यहाँ पर भी हलचल लगातार है, बढ़ रही है। और इसके अलावा जो एम्बुलेंसेस की की आवाजाही है वो भी बढ़ी है। हालांकि अभी फिलहाल ये तय नहीं है कि ये एम्बुलेंस किस तरफ भेजी गई है, लेकिन निश्चित रूप से Kyiv एयरपोर्ट के पास जिस तरीके से धमाकों की खबर आई, लाइव के दौरान हमने भी कई धमाके यहाँ पर सुने और लगातार वो धमाकों का सिलसिला चलता रहा। और उसके बाद ही यहाँ पर लोगों में भी एक अफरा तफरी है। जो Kyiv से बाहर जाने वाले, यानी Kyiv के वेस्ट की तरफ जाने वाले जो रास्ते हैं, उनके ऊपर वाहनों का भारी ट्रैफिक इस समय लगा हुआ है। इसके अलावा लोगों को सलाह दी जा रही है कि वो एयरपोर्ट न जाएं और उसके बजाय ट्रेन के रास्ते Kyiv से बाहर निकलने की कोशिश करें। तो निश्चित रूप से Kyiv के लोगों के बीच में ये इस समय काफी संकट और चुनौती की स्थिति है। इसके अलावा रूस की तरफ से जिस तरीके से सैन्य कार्रवाई को शुरू किया गया है डॉनबास के इलाके के बाद भी अगर हम देखें तो ये कि रूसी सेनाएं और, और जो, जो विद्रोही सेनाएं थीं वो यूक्रेन के खिलाफ जो कार्रवाई करती हैं, तो क्या वो Kyiv की तरफ आगे बढ़ती हैं? क्योंकि 30 लाख से ज़्यादा की आबादी का ये Kyiv शहर है। इसके अलावा ओडेसा, लिविया और, और मरियापोल, खारकोव, ये तमाम वो बड़े शहर हैं जो यूक्रेन के बड़े शहर हैं। और ऐसे में ये चिंताएं जो हैं पूरी दुनिया को लेकर, दुनिया में है इस चीज़ को लेकर विकास, क्योंकि ये लड़ाई अगर छिड़ती है, ये लड़ाई अगर आगे बढ़ती है तो इसकी आंच पूरी दुनिया को प्रभावित करेगी। ये इतनी बड़ी लड़ाई हो सकती है क्योंकि दूसरे विश्व युद्ध के बाद ये पहला मौका होगा जब यूरोप के दरवाजे पर इस तरीके से कोई लड़ाई दस्तक दे रही है।